प्रियाग्रास में अतरसुया थाने शेत्र में बने बर्गत खाट के सिल्यांज के दोरान कैबिनेट मंतरी नंद गुपाल गुपता नंदी ने विबक्षियों पर चमकर तंज कसा यूपी में बीजेपी सरकार चार साल पूडे होने पर उनके तमाम नेता मंतरी सरकार की उपलग्धियां किनाने में लगे हुए हैं उसी कड़ी में जहां कल प्रदेश सरकार के प्रवक्त कैबिनेट मिनिस्ट्र सिधार्त नाज सिंग ने प्रेंका गांधी पर तंज करते हुए उन्हें ट्वीटर की रानी कह दिया था और नाव पर घूमने का शौकीन बताया था वहीं आज उठियन मंतर नंद गुपाल न साथ मजा किया था वह जमीनी हकीकत के बारे में क्या बताएंगे वहीं सपा कॉंग्रेस और बस्पा पर आरोप लगाते हुए नंद गुपाल गुपता नंदी ने कहा कि इन पार्टियों में भाई भतीचाबाद चलता है और यह भी कहा कि जब सपा की सरकार थी तो यादों से भी 10 लाख लिया जाता था और 11 यादब से 15 से 20 लाख रुपे ले लिया जाता था और जब बस्पा की सरकार थी तो दलितों से 15 लाख और गैर दलितों से 20 से 25 लाख लेकर नौकरी दी जाती थी आज माननी योगिय दिते नाकम के नितम में लोगों को बिना पैसा लिये रोजगार मिल रहा है और सभी न्युक्तियां पारदरिश्टा के साथ हो रही हैं ये सुनाते हैं देखे हम सबका परम सभाग्य है कि आज हम उस कालखंड में हैं जहां इस देश की बागदोर एक परम तपश्वी आधरणी नरेंद्र मोदी जी के हाथों में सुरिच्छित है तो वहीं दूसरी और इस प्रदेश की बागदोर एक कर्म योगी मुखमंती योगी आधित तनाजी के हाथों में जिस प्रदेश में रहने वाले 24 करोड लोगों को अपना परिवार मानते हैं और चार सालों में वो वो कारे हुए हैं जो वरसों से लंबित पड़े थे दूसरी सरकारों में केवल लूट का अड़्डा बना था एक रुपए की चीज सौ सो रुपए तक उसकी लागत प्रिधी तक करते गए और अपनी जेव भरते गए उसको क्रियानवन नहीं कर सके क कर पाए मानि मुख्पंती जी के नित्वित में ऐसे वरसों से पड़ी लंबित योजनाओं का धरातल पर लोकारपन हुआ है और सबका साथ सबका विकास और सबका विस्वास सिर्फ नहीं यह नारा यह है उद्देश हमारा और आज कहीं कारकम इस पर चर्तार था और इस ब किस तरह से भाई बतीजावाद परिवारवाद में लिपत रहे हैं यह किसी से छिपा नहीं सांदार एकांत में बैठ करके ट्रिट करने की राजनीत सोशल मीडिया में बयान बाजी करने की राजनीत करोना से जब लोग पीडित थे तो आटो और इसकूटर का नंबर बस में दे करके लोगों के साथ मजाग करने वाले लोग इस तरह की बाते कर रहे हैं सपा में किस तरह से गुंडा राज, किस तरह से भाई, भतीजा और परिवारवाद था और सपा में जब नौकरी निकलती थी तो यादों हैं तो उससे भी 10 लाख ले लिया जाता था अदर यादों से 15 लाख और 20 लाख ही आजाता था बस्पा में दलित को कुछ रियायत देते हुए 7 लाख और 8 लाख और दलित से अदर ने उनसे 15 लाख और 20 लाख, 25 लाख रुपई लेके नोकरियां दी जाती थी आज मानी मुख्मंती योगी आदित नाजी के नेत्रित में प्रदेश में हर जाती धर मजब के बच्चों की नौकरियां लगी है और सब इस बात कुछ हाती ठोक के कहते हैं कि बिना किसी पैसे के लगी है पूरी पारदरिस्ता और इमानदारी से लगी है इसको सबका साथ और सबका विकास और सबका विश्वास धरातल पर दिखाई देना कहते हैं और सभी जाती धर मजब के लोग 2014 से जिस दिन से भारती जन्ता पार्टी की सरकार केमर में बनी है अधरणी प्रधान मत्री मिरें मोधी जी के लेते तुमें उनके लगातार किये गए कारियों पर 2017 में जन्ता ने मोहर लगाई 2019 में जबर्चस्त तरीके से प्रचेंड बहुमत के साथ फिर से केमर में सरकार बनी और 2019 के बाद जो उप चुना हुए मानि मुखमती जी ने इस प्रधेस में जिसतर से कारे किये उस पर मोहर लगाते हुए जन्ता ने प्रचेंड बहुमत दिया 2022 में भी हम प्रचेंड बहुमत के साथ आएं